चलिए समोजा हमारे बास आज चुका है और राम जी का समोजा हमें टेस्ट करने वाले हैं और टेस्ट करके आप तो बताएंगे कैसा है समोजा आपका बहुत स्वागत है जैसा कि अभी तक हमने आपको पूरी अध्या के दर्सन कराए और अध्या के जितने भी भव्यस्थान है सबका आपको दर्सन हुआ है आज हम यहाँ पर उपस्थित हैं आप देख सकते हैं डाक्टर राम मनोहर लईया पीछे है और यहाँ से आपक समोसा के नाम से फेमस हैं और यहाँ पर काफी लोग आते हैं लगभग हजारों की शेंख्या में लोग समोसा खाने आते हैं आप देख सकते हैं यहाँ काफी लोग आ रहे हैं एक भाईया भी है चलिए इनसे दो सब्द बात करते हैं क्या नाम भी आप गोलू से नाम है मेरा वहां देख सकते हैं और यहां से जब जाते हैं तो समूसा जरूर खाने जाते हैं तो इनसे पूछते हैं क्या पसंद है इनको समूसम क्या अच्छा लगता है हो सरह ना है समेस्का राती है और यहां आप देख सकते हैं ऐसे भीड हमेसा रहती है और यहां काफी और सारे लोग संपेस्टे का इंजॉआई कर रहे आप देख सकते हैं हमारे साथ एक अंकल जी है नुसकार ce क्या नाम है आपको यहां अच्छा लगता कितनी बार आ चुके हैं कम से कम 15-20 बार आ चुके हैं जब भी हमको सुल्तानपूर इलाहबाद जाना होता है तो गाड़ी खड़िया के परिहां नास्ता कर लेते हैं तो बागे जाते हैं ऊपर लोगो लगा है राम जी समोसा का आप देख सकते हैं कम से कम हजारों लोग आते हैं समोसा यहां खाके जाते हैं, आप देख सकते हैं, आप कभी भी आ रहे हैं यहाँ पर, जरूर खा के जाईए, यहाँ से आपको 500 मीटर की दूरी पर, आप देखेंगे, यह एरपोर्ट है, और उसके बाद में आप देख सकते हैं, यहाँ कुछ लोग है, क्या नाम है ज़ादा आपको, तो आप समोसे का बखान कर रहे हैं, यहाँ आप देखते हैं, कि सहर में बहुत समोसे वाले हैं, लकिन इनके कोई समोसा नहीं देता, देख सकते हैं, आप चलिए और किसे से बात करते हैं, क्या नाम ज़ादा आप, पुर्शतम महमिन का, कहां से आएं आप, लखनव से, लखनव से आए आप देख सकते हैं चाचा यहां का समोसा खाने तो आप यहां कितनी बार आ चुका है तो आप पेले वाले पेटेस्ट करने वाले हैं और टेस्ट करके आप तो बताएंगे कैसा है समोसा चलिए टेस्ट करते हैं पहले और यह हमने समोसा का एक लिया बाइट और जो इस पर चटनी दी कि उसको भी मिक्सकल को चटनी को लगा के लाल वाली को टेस्ट काफी अच्छा है और काफी तीखा है जैसा कि पीछे बनाई तो बहुत सारे कमेंट आए थे तो अब वीडियो बनाई यह आया था कि राम जी समोसे का नाम लिखता है और और वो टेस्ट नहीं रहा गया हाँ तो खाने में टेस्ट ठीक है लेकिन इस पाइसी काफी ज है अपना कमेंट कर सकते हैं अज दोस्तों आप देख रहे हैं आयोदया ये चैनल वीडियो लगे वीडियो लाइक के लिए जादा शेयर करें रहो चैनल आप नहीं खाए तो भीया नहीं खाते हैं समोसा इनको पसंद नहीं आपका सुनाम दुरगेश तिरपाथी जी हमारे साथ में तो आप भी आए समोसा खाने जी आज पहली बार खाया अच्छा लगा आपको उनकी लेसुन की चट्नी जो है और मिठी जो चट्नी है इसके कमनीक है अच्छा लग राहा था यहां करम दृट कर सकते हैं और इसे अजह सुक्रण तो आपको क्या अच्छा लगा अगर-दिजय गईयरवेदिक चट्नी देते हैं देए हैं आप देख सकते हैं इनको बहुत पसंद है तो आप भी आए अगर यहां से आ रहें यह एरपोर्ट से आएंगे तो 500 मीटर की दूरी पर है और यहां बगल में आप डाक्टर देख सकते हैं राम मनोहर लोहिया एनुवर सिटी भी है अई एक भाया जी और है साथ में बात करते ह देख सकते हैं बहुत बहुत अच्छा लगा है तो इसलिए यहां भीड बहुत ज्यादा रहती देख सकते हैं सौप है देख सकते हैं आप पूरा काउंटर पे चार-पांच लोग भीड हमेशा रहती समोसा देते रहते हैं सर्व करते रहते हैं लोग छुटी नहीं मिलती इनको यहां के चलिए देखते हैं कोई लोकल लोग हैं तो उनसे बात करते हैं तो देखिए हमारे साथ एक भीया पुस्वराज सिंग जुड़ चुके हैं इनसे पूछना चाहें कहां के निवासी विया मैं प्रियाग राज के हैं तो आप देख सकते हैं कि काफी दूर-दूर से लोग यहां आये हैं समोसा खाने कैसे पता लगा आपको यहां मैं इधरिस ड्यूटी डेली जाता था कहां पर ड्यूटी करते हैं अब अच्छा भीया की ड्यूटी एरपोर्ट में है और यहां डेली समोसा खाते हैं इनको बहुत क्वाल्टी यहां की पसंद आई समोसे क्या क्या पसंद रहा है समोसा का स्वाद अच्छा है चट्नी अच्छी है बस चलिए बहीया जी है जो य कहा की निवासी हैं हम उन्नाव कि té ंजिक्स तो देख सकते ह AG आए हैं समोसा खाने मैं काफी नाम तु है आरे यहां पूरे भारस से लोग आते अब तो ऑध्या मुंभ दर्शन करने लोग बाहर से बहुत लोग आरहे हैं तो यहां समोसा कहा का कर वी हुँ है ऊप समोसा का रहे हैं, कोई चाए पी रहा, कोई पानी पी रहा है, और इनके मिठाईयां भी काफी अच्छी मिलती हैं, जो कि आप काउंटर में देख सकते हैं, सजाई कहीं हैं, मिठाईयां भी देख सकते हैं, तो आप यहां का नजारा बहुत भब होने आप आएंगे तो आपको बहुत जादा इंज्वाए होगा,